हिंदी भाषा राष्ट्र की भाषा, प्रजातंत्र के शास्त्र की भाषा।
बच्चों, हमने पिछले वीडियो में व्याकरण विषय को लेकर प्रेरणार्थक क्रिया को जानने का प्रयास किया था. आशा करती हूँ आपको समझ में आया होगा, क्योंकि प्रेरणार्थक क्रिया आपके परीक्षा की दृष्टि से एक अंक के लिए आरक्षित रहती है. अब हम एक और विषय को जानने का, आज एक और विषय को जानने का प्रयास करेंगे, वो है लिंग. ಮಕ್ಕಳೇ, ನಾವು ಕಳೆದ ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ಪ್ರೇರಣಾರ್ಥಕ ಕ್ರಿಯೆ ಬಗ್ಗೆ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳೋಕ್ಕೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಪಟ್ಟಿದ್ವಿ. ನನಗನ್ಸುತ್ತೆ ನಿಮಗೆ ಅರ್ಥ ಆಗಿದೆ ಅಂತ. ಈಗ ನಾವು ಇನ್ನೊಂದು ವಿಷಯನ ನೋಡೋಣ, लिंग लिंग शब्द का वह रूप जिससे यह पता चले कि वह पुरुष जाति का है या स्त्री जाति का, उसे लिंग कहते हैं. हिंदी में केवल दो ही लिंग होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग. पुल्लिंग पुरुष का बोध कराने वाले, पुरुषत्व का बोध कराने वाला शब्द पुल्लिंग कहलाता है, जैसे लड़का, बैल, घोड़ा, वीर. वैसे ही स्त्रीत्व का बोध कराने वाला शब्द स्त्रीलिंग कहलाता है, जैसे लड़की, गाय, घोड़ा, वीरांगना. ಮಕ್ಕಳೇ, ಯಾವ ಯಾವ ಪದದಿಂದ ನಮಗೆ ಸ್ತ್ರೀ ಅಥವಾ ಪುರುಷ ಅನ್ನುವಂಥ ಪರಿಚಯ ಆಗುತ್ತೋ ಅದನ್ನು ನಾವು ಲಿಂಗ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೇವೆ. ಹಿಂದಿಯಲ್ಲಿ ಕೇವಲ ಎರಡೇ ಲಿಂಗ ಇರೋದು. ಇವಾಗ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರೆ ಮೂರು ಲಿಂಗಗಳಲ್ವಾ, ಸ್ತ್ರೀಲಿಂಗ, ಪುಲ್ಲಿಂಗ, ನಪುಂಸಕಲಿಂಗ. ಇಂಗ್ಲೀಷಲ್ಲೂ ಸಹ feminine gender masculine gender and common gender ಆದರೆ ಹಿಂದಿಯಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಎರಡೇ ಲಿಂಗ, ಪುಲ್ಲಿಂಗ ಮತ್ತು ಸ್ತ್ರೀಲಿಂಗ. हिंदी में लिंग दो ही प्रकार के हैं, परंतु शब्द तीन प्रकार के होते हैं. पहला प्रकार जो शारीरिक लक्षणों से पुरुष जाति का हो, दूसरा प्रकार जो शारीरिक लक्षणों से स्त्री जाति का हो, और तीसरा प्रकार इन शब्दों में स्त्री या पुरुष जाति के कोई लक्षण नहीं होते, जैसे पहाड़, तालाब, पुस्तक, नदी, आकाश, पृथ्वी आदि. ಲಿಂಗಗಳು ಎರಡೇ ಆದ್ರೂ ಹಿಂದಿಯಲ್ಲಿ ಶಬ್ದಗಳು ಮೂರು ಪ್ರಕಾರದ್ದಿರ್ತವೆ. ಲಿಂಗಗಳು ಲಿಂಗಭೇದ ಎರಡೇ ಆದ್ರೂ ಶಬ್ದಗಳು ಮೂರು ಪ್ರಕಾರದ್ದಾಗಿರ್ತವೆ. ಮೊದಲನೇ ಪ್ರಕಾರ ಪುರುಷ ಲಕ್ಷಣಗಳಿರುವಂತಹ ಶಬ್ದಗಳು, ಎರಡನೇ ಪ್ರಕಾರದಲ್ಲಿ ಸ್ತ್ರೀ ಲಕ್ಷಣಗಳಿರುವಂತಹ ಶಬ್ದಗಳು, ಮೂರನೇ ಪ್ರಕಾರದಲ್ಲಿ ಸ್ತ್ರೀ ಅಥವಾ ಪುರುಷ ಲಕ್ಷಣ ಯಾವುದೇ ಇರಲ್ಲ, ಅವು ನಿರ್ಜೀವ ವಸ್ತುಗಳೇ ಆಗಿರಬಹುದು ಅಥವಾ ಸಜೀವ ವಸ್ತುಗಳಾಗಿರ್ಬೋದು ಅದು ಅದರಲ್ಲಿ ಪುರುಷ ಅಥವಾ ಸ್ತ್ರೀ ಲಕ್ಷಣ ಯಾವುದೇ ಇರುವುದಿಲ್ಲ. ನಾವು ಅದರ ಸ್ವಭಾವದ ಮೇಲೆ ಅದರ ಲಿಂಗವನ್ನು ನಿರ್ಣಯ ಮಾಡ್ತೀವಿ. अब हम एक एक प्रकार देखते जाएंगे कि कैसे अलग अलग प्रकार से स्त्रीलिंग से पुल्लिंग में या फिर पुल्लिंग से स्त्रीलिंग में कैसे परिवर्तित होते हैं शब्द। पहला प्रकार है आ प्रत्यय जोड़ने से लिंग परिवर्तन, जैसे अनुज अनुजा, आचार्य आचार्या, कांत कांता, छात्र छात्रा, बाल बाला, भवदीय भवदीया, वृद्ध वृद्धा। इसी प्रकार ई प्रत्यय के योग से भी स्त्रीलिंग या पुल्लिंग को हम बदलते हैं, जैसे कबूतर कबूतरी, गधा गधी, घोड़ा घोड़ी, चाचा चाची, बकरा बकरी, बेटा बेटी, ब्राह्मण ब्राह्मणी, मामा मामी। अगला प्रकार है ईया। अंत में ईया जोड़ने से भी हम पुल्लिंग को स्त्रीलिंग बना देते हैं, जैसे कुत्ता कुतिया, गुड्डा गुड़िया, चिड़ा चिड़िया, बंदर बंदरिया, बछड़ा बछिया, बूढ़ा बुढ़िया। अब अगला प्रकार देखते हैं इन प्रत्यय जोड़ने से। अंत में इन जोड़ने से भी पुल्लिंग स्त्रीलिंग बन जाता है, वो देखेंगे। कहार कहारिन, चमार चमारिन, जुलाहा जुलाहिन, दर्जी दर्जिन, धोबी धोबिन, नाती नातिन। अगला प्रकार देखते हैं नी प्रत्यय के योग से। नी प्रत्यय योग से कैसे पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनते हैं। ऊंट ऊंटनी, जाट जाटनी, भाट भाटनी, राक्षस राक्षसनी, राजपूत राजपूतनी, शेर शेरनी, मोर मोरनी आदि। इसी प्रकार इन्हीं प्रत्यय जोड़ने से कैसे शब्द बनते हैं देखते हैं। अभिमानी अभिमानिनी, एकाकी एकाकिनी, गृहस्वामी गृहस्वामिनी, यशस्वी यशस्विनी, हंस हंसिनी, हाथी हथिनी। अगला प्रकार है आनी प्रत्यय जोड़ने से कैसे लिंग बदलता है। इंद्र इंद्राणी, क्षत्रिय क्षत्राणी, चौधरी चौधरानी, भव भवानी, मेहतर मेहतरानी, रुद्र रुद्राणी आदि। वैसे अगला प्रकार देखते हैं, आइन प्रत्यय जोड़ने से कैसे पुल्लिंग से पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनता है। ओझा ओझाइन, गुरु गुरु आइन, चौबे चौबाइन, पंडा पंडाइन, बनिया बनियाइन, बाबू बबुआइन आदि। अब अगला प्रकार देखते हैं, इका जोड़ने से कैसे स्त्रीलिंग शब्द बनते हैं। अध्यापक अध्यापिका, गायक गायिका, दर्शक दर्शिका, वादक वादिका, बालक बालिका, लेखक लेखिका। इसी प्रकार ता को त्रि बनाने से, यानी अंत में ता है तो उसे त्रि बनाने से भी स्त्रीलिंग शब्द बनते हैं। कैसे बनते हैं देखते हैं। अभिनेता अभिनेत्री, कर्ता कर्त्री, दाता दात्री, नेता नेत्री, वक्ता वक्त्री, विधाता विधात्री। इसी प्रकार मान को मति बनाने से, यानी अंत में मान है तो उसको मति बनाने से या वान बना, वान को वती बनाने से कैसे स्त्रीलिंग शब्द बनते हैं देखते हैं। आयुष्मान आयुष्मती, गुणवान गुणवती, ज्ञानवान ज्ञानवती, बुद्धिमान बुद्धिमती, भगवान भगवती, रूपवान रूपवती आदि। अब अगला प्रकार देखते हैं बच्चों, कुछ हट कर है ये। कुछ शब्द नित्य स्त्रीलिंग में ಅಂದ್ರೆ ಯಾವಾಗಲೂ ಸ್ತ್ರೀಲಿಂಗನೇ ಇರ್ತಾವು, उसके साथ नर जोड़ने से वो पुल्लिंग बन जाते हैं। जैसे कोयल नर कोयल, गिलहरी नर गिलहरी, चील नर चील, चिपकली नर चिपकली, मक्खी नर मक्खी। इसी तरह कुछ शब्द होते हैं जो नित्य पुल्लिंग होते हैं, उनके साथ मादा जोड़ते हैं तो वो स्त्रीलिंग बन जाते हैं। जैसे खरगोश मादा खरगोश, गेंडा मादा गेंडा, भालू मादा भालू, भेड़िया मादा भेड़िया, मगरमच्छ मादा मगरमच्छ आदि।
अब देखते हैं कुछ ऐसे शब्द जो शब्द ही भिन्न होते हैं, इनका नियमों से कोई लेना देना नहीं होता, तो वो शब्द देखते हैं जो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। जैसे कवि, कवित्री, गाय, बैल, नर, नारी या मादा, नपुंसक, बांझ, पति, पत्नी, पिता, माता, पुरुष, स्त्री, बुआ, फूफा, भाई, बहन या भावज, मियाँ, बीवी, युवक, युवती, राजा, रानी, वर, वधू, विद्वान, विदुषी, विधुर, विधवा, वीर, वीरांगना, ससुर, सास, सम्राट, सम्राज्ञी, साढ़ू, साली, साधु, साध्वी, साला, सलहज सलहज, साहब, साहिबा या मेम। ऐसे कुछ शब्द जिनका नियमों से कोई संबंध नहीं है, लेकिन ये ऐसे ही स्त्रीलिंग और पुल्लिंग को हमें बोध कराते हैं। अब कुछ ऐसे शब्द देखते हैं जिनका स्त्रीलिंग लेकर हमने उनके पुल्लिंग का निर्माण किया है, जैसे जीजी, जीजा, ननद, ननदोई, बहन, बहनोई, बुआ, फूफा, मौसा, मौसी, सास, ससुर आदि। अब अंत में मैं कुछ ऐसे उदाहरण भी बताऊंगी जो दोनों स्त्री और पुल्लिंग के लिए समान प्रयोग होते हैं, जैसे राजदूत, डॉक्टर, मंत्री, प्रोफेसर, मैनेजर, सचिव, सभापति, निर्देशक आदि। यदि हम इसके साथ महोदय लगाते हैं तो महोदया बनाएंगे, नहीं तो ये वैसे ही स्त्री और पुरुष के लिए दोनों के लिए वैसे, जैसे डॉक्टर महोदय, डॉक्टर महोदया, मंत्री महोदय, मंत्री महोदया, ऐसे ही सभापति महोदय, सभापति महोदया। अगर ऐसे हम लोग डिफ्रेंशिएट करके कहना चाहें तो महोदय या महोदया लगा सकते हैं, लेकिन यदि हम सिर्फ डॉक्टर बोलेंगे, सिर्फ मंत्री बोलेंगे, केवल प्रोफेसर बोलेंगे, केवल मैनेजर बोलेंगे, तो दोनों लिंगों के लिए एक ही शब्द ऐसे प्रयोग होते हैं। ये अक्सर अंग्रेजी अंग्रेजी से आए हुए शब्द हम वैसे के वैसे ही दोनों लिंगों के लिए प्रयोग करते हैं। बच्चों बच्चों आशा करती हूँ आपको लिंग अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों एक बार नहीं, दो बार नहीं, बार बार देखो। अगर बार बार देखोगे, सुनते रहोगे तो आपको ये लिंग बहुत अच्छे से समझ में आएगा और आप लिंग में परफेक्ट हो जाओगे। बच्चों, आशा करती हूँ आप इसको समझने का प्रयास करोगे। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना और यदि आपको कोई दुविधा या समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट ज़रूर करना, जिससे मैं अगले वीडियो में उसका परिहार कर सकूँ। यदि अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और दोस्तों को भी सब्सक्राइब करने के लिए कहें ताकि उन्हें भी इसका लाभ मिले। अग, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।